GUJW vs MIW first T twenty WPL match Gujarat Giants women versus Mumbai Indians women. Women's Premier League 2023 first T twenty match जो कि खेले जाने वाला है। और गाइज इस वुमेन्स प्रीमियर लीग का अब शुभारंभ हो चुका है और ये गाइज अपने आप में एक पहली सीरीज खेले जाने वाली है। और ये सेम वैसी ही है जैसे इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल खेली जाती है। अब वो गाइज मेंस की होती है, वुमेन्स भी खेलने वाली है। मतलब आपको वो सभी बड़े प्लेयर्स खेलते हुए देखेंगे जो आपने अभी रिसेंटली वर्ल्ड कप हुआ है, जिसमें आपने बैथ मूनी को देखा, एलिसा पेरी को देखा, स्मृति मंधाना को देखा, हरमनप्रीत कौर को देखा। अब ये सब क्या है गाइज, एक जगह आ जाएंगे और अब एक जगह बैठ के ये खेलने वाले हैं, तो कहीं ना कहीं आपको इस टूर्नामेंट में काफी मजा आने वाला है। अब देखिए गाइज, ये पहला मैच है तो हो सकता है आपको टीम बनाने में काफी दिक्कत आ रही होगी, आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि किस तरीके से ये वाला पिच बिहेव करेगा जहां पे ये वाला मैच होने वाला है। साथ में आपके दिमाग में क्वेश्चंस चल रहे होंगे कि कौन सा प्लेयर है जो इस वाले मैच में परफॉर्मेंस देने वाला है, क्योंकि ये सीरीज पहली बार खेली जा रही है तो कहीं कोई रिकॉर्ड नहीं है कि लास्ट सीरीज में क्या हुआ था कि उसके बेस पर आप टीम बना लोगे। तो गाइज मैंने आपके लिए ऐसे ऐसे डेटा निकाले हैं जिसमें आपको क्लियर समझ में आ जाएगा कि कौन सा प्लेयर आज के मैच के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा रहेगा, गुजरात जायंट्स वुमेन की क्या प्लेइंग 11 आज के मैच में रहेगी, मुंबई इंडियंस वुमेन की क्या प्लेइंग 11 रहेगी, इसके अलावा कौन-कौन से प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं जो इस वाले मैच में खेल सकते हैं, उनका क्या रिकॉर्ड्स है। साथ में मैं आपको बताऊंगा कप्तान और वाइस कप्तान के लिए कौन बेस्ट रहेगा। इसके अलावा आपको वो फाइनल टीम दिखाऊंगा जिस टीम के साथ गाइज आज मैं खुद खेलने वाला हूं, और आप लोगों के लिए गाइज इस वाले वीडियो में रहेगा फ्री गिव अवे। अगर आप इस वाले मैच को फ्री में खेलकर विन करना चाहते हो तो मैं आपको वो मौका देने वाला हूं, और वो फ्री में खेलकर आप विनिंग कैसे करोगे आज के मैच में वो सब आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो गाइज आप सभी भाइयों का Sure Expert Support फैमिली में बहुत बहुत स्वागत करता हूं, और आप लोगों से एज ए छोटे भाई के नाते एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं कि देखिए गाइज अब वुमेन्स प्रीमियर लीग स्टार्ट हुई है, उसके बाद आईपीएल स्टार्ट होगा, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले क्योंकि ये पूरा टूर्नामेंट में मैं गाइज कवर करने वाला हूं। और अगर आपको मैक्सिमम मैचेस में विनिंग चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल जरूर प्रेस करके रखें। साथ में गाइज आपको बता दूं, मेरा एक टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support, जहां पे मैं हर मैच की बिल्कुल फ्री टीम देता हूं आफ्टर टॉस।
या आप YouTube के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाओगे, comment सेक्शन में जाओगे, आपको पहले नंबर का लिंक दिखेगा join Telegram for free teams, उसके नीचे लिंक होगा, उस पर क्लिक करके आपको टेलीग्राम का हिस्सा बन जाना है, जहाँ पे आपको हर मैच की बिल्कुल फ्री टीम मिलेगी। तो जरूर से जाके ज्वाइन कर लेना, क्योंकि गाइस एक प्लेयर भी अगर आपने गलत ले लिया ना तो आपकी रैंक इधर से उधर हो जाएगी। तो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाइए, पहले नंबर का लिंक है, comment सेक्शन में भी पहले नंबर का है, पिन किया हुआ लिंक है, क्लिक करना है और ज्वाइन हो जाना है। तो GUJ-W vs MI-W first T twenty WPL match ये खेला जाएगा guys doctor D Y Patil sports academy Mumbai में। और अगर इस मुंबई के ग्राउंड की गाइस मैं खासियत बताऊं तो इस वाले ग्राउंड पर काफी रन बनते हैं। ये वाला पिच फुल बैटिंग सपोर्टिव है। यहाँ की जो बाउंड्रीज है गाइस वो काफी छोटी है, मतलब अगर आपके बॉल बल्ले पर अच्छे से आ गई या थोड़ी बहुत भी आ गई तो आपको चौका छक्का मिल जाएगा। इसके अलावा गाइस इस वाले ग्राउंड पर है देखा गया है कि स्टार्टिंग मैचेस में, मतलब जब एक दो मैच स्टार्ट होते हैं तब फ्रेशर फास्ट बॉलर्स जो है ना उनको मदद रहती है, क्योंकि पिच पे थोड़ा सा सीम मूवमेंट रहता है तो फास्ट बॉलर्स को हेल्प रहेगी। साथ में स्पिनर्स का रोल भी इस वाले पिच पे रहता है। अब वो कैसे रहता है वो मैं सब आपको अभी आगे वीडियो में बताने वाला हूं। देखिए गाइस इस वाले ग्राउंड पर अभी दो मैच खेले गए हैं वुमेन्स के। अभी ऑस्ट्रेलिया रिसेंटली India आई थी और यहीं पर ही मैच हुए थे और दो के दो मैच वही दी थी जो बैटिंग सेकंड करी है। मतलब यहाँ पे चेजिंग करना आसान होता है क्योंकि ड्यू फैक्टर रहता है। शाम का मैच है, बॉल गीली हो जाएगी तो इस कारण से बैट्समैनों के मजे रहेंगे, बॉलर्स के थोड़ी सी दिक्कत होगी। तो जो भी टीम टॉस जीतकर सेकंड बैट करने आए उस टीम के प्लेयर्स को आपको थोड़ी सी प्रायोरिटी ज्यादा देनी है, उनको लेकर आपको टीम बनानी है। और देखिए एवरेज स्कोर आप देखिए यहाँ पे फर्स्ट बैट करते हुए लगभग 180 का है, बट मुझे लग रहा है अभी टूर्नामेंट स्टार्ट हुआ है तो हो सकता है 150 160 देखने को मिले, फिर उसके बाद स्कोर बढ़ता चला जाएगा। बट बैटिंग पीछे मैं आपको ये कह सकता हूँ। स्कोरिंग पैटर्न आप देखिए यहाँ पे एक सौ वन एटी नाइन से ज्यादा दो बार बनाए तो आप कह सकते हैं बैटिंग पिच है। और गाइज मेरा एक टेलीग्राम चैनल है, मैंने आपको फिर से बताया था, मैं फिर से बताऊंगा, बार बार बोलूंगा, क्योंकि यहाँ पे ज्वाइन होना आप लोगों के लिए जरूरी है, क्योंकि आपकी विनिंग तभी कंफर्म होगी जब आप मेरे Telegram channel Sure Expert Support पे ज्वाइन हो जाएंगे। और कैसे ज्वाइन होना है उसके लिए आपको comment और डिस्क्रिप्शन सेक्शन में लिंक दिखेगा, उस पर क्लिक करके आपको टेलीग्राम पे आ जाना है। बिल्कुल फ्री में ज्वाइन होता है, कोई चार्ज नहीं है। और अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम पे जाके सिंपली सर्च करना है Sure Expert Support, एक लाख पचास हजार से ज्यादा वाला एक चैनल आएगा, उस पर आपको ज्वाइन हो जाना है। बट गाइज मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जो मैं अभी आपको फाइनल टीम दिखाऊंगा, अगर उसमें एक दो प्लेयर नहीं खेले या मैंने कुछ चेंज कर दिया तो वो अपडेट आपको कहां से मिलेगा। उसके लिए अगर आप यहां पे रहोगे तो आपको फाइनल टीम मिलेगी जिस टीम के साथ मैं खुद जाऊंगा। तो जरूर से ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में और comment सेक्शन में लिंक है।
अब देखिए गाइस इस वाले ग्राउंड पर जो लास्ट दो मैच खेले गए ना, उसमें किस तरीके से टीम ने स्कोर बनाया और कैसा मैच हुआ आपको समझ में आएगा। 9 दिसंबर 2022 को मैच हुआ था India वुमेन और ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के बीच। India वुमेन ने पहले बैट करके 172 बनाए, ऑस्ट्रेलिया वुमेन ने 173 बना दिए एक विकेट के नुकसान पर। और इस वाले मैच में चार विकेट फास्ट बॉलर्स को मिले और दो विकेट स्पिनर्स को। तो मैंने आपको क्या बोला कि यहाँ पे फ़र्स्ट इनिंग में फास्ट बॉलर्स को हेल्प रहती है, स्विंग मूवमेंट रहता है। तो अगर आप आज के मैच में फास्ट बॉलर्स को रखना चाहते हो तो जो टीम फ़र्स्ट इनिंग में बॉलिंग कराने आए उनके फास्ट बॉलर्स को आपको थोड़ी सी प्रायोरिटी ज़्यादा देनी है। इसके बाद यहाँ पे 11 दिसंबर को मैच हुआ ऑस्ट्रेलिया वुमेन और India वुमेन के बीच। ऑस्ट्रेलिया वुमेन ने 187 बनाए पहले बैट करके, India वुमेन ने 187 बना दिए, मतलब मैच टाई हो गया। और इस वाले मैच में भी चार विकेट फास्ट बॉलर्स को और दो विकेट स्पिनर्स को मिले। तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं बैटिंग पिच है, बट ये गाइस देखिए पूरी कंट्री का मैच था, सारे प्लेयर्स खेल रहे थे। अब ये मिक्स टीम हो गई, मतलब जहाँ पे हर कंट्री के प्लेयर्स है, India के भी है बाहर के भी है। तो उसको देख के अगर अपन देखें तो एवरेज स्कोर आप मान के चलिए 160 170 मुझे लग रहा है बनना चाहिए आज के मैच के लिए। अब देखिए गाइस आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, ये वुमेन्स आईपीएल है या फिर आईपीएल है, मैंने डिसाइड किया है कि मैं ये वाला आईपीएल और वुमेन्स प्रीमियर लीग जो है, जो 2023 में है, वो मैं खेलूँगा Vision11 एप्लीकेशन पे। और ये सपनों का Vision11 है। यहाँ पे खेलने के पीछे मेरा सबसे बड़ा लॉजिक और सबसे बड़ा रीजन क्या है कि गाइज ये वाली एप्लीकेशन जो है ना, एंट्री फीस है ना के नाम पर जो कमीशन चार्ज होता है ना, वो सबसे कम करती है। मतलब जहाँ पे मेरे यूजर्स का बेनिफिट है ना, मैं खुद भी वहीं खेलूंगा। क्यों अपन एक्स्ट्रा पैसा दे जब अपन को सेम विनिंग अमाउंट कम पैसे में मिल रहा हो तो। तो अगर आप भी समझदार है, अगर आप भी मेरी जैसे विन करना चाहते हो, पैसा सेव करना चाहते हो, और साथ में बीस हजार रुपए का फ्री गिव अवे दिख रहा है गाइस आपको स्क्रीन पर, जिसमें दो लाख स्पॉट से रैंक वन पे दो हजार रुपए मिलने वाले हैं। अगर आप भी ये फ्री गिव अवे विन करना चाहते हो तो यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाइए, आपको Vision11 एप्लीकेशन का लिंक दिखेगा टेलीग्राम के नीचे वाला, उस पर क्लिक करके आपको Vision11 ऐप को डाउनलोड कर लेना है। या फिर आप comment सेक्शन में जाइए, वहां पे भी आपको Vision11 ऐप का लिंक दिखेगा, या फिर आप मेरे टेलीग्राम पे आओगे वहां पे भी लिंक दिखेगा। तो किसी भी लिंक से आप जाइए, इस ऐप को डाउनलोड करिए। ये बीस हजार रुपए का फ्री गिव अवे बहुत फास्टली फिलअप हो रहा है, तो जाके अपनी एंट्री डाल दीजिए। इसके अलावा गाइस यहाँ पे एक बहुत अच्छा फीचर है कि अगर आपको लगता है कि लास्ट के पांच मिनट है, क्या हो रहा है, कॉन्टेस्ट आप ज्यादा ज्वाइन करना चाहते हो पर नहीं कर पा रहे, तो यहाँ पर आप एक सिंगल क्लिक पर 200 प्लस कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो एक क्लिक पर।
और इतनी बढ़िया एप्लीकेशन है, इतना शानदार इंटरफेस है, तो जितनी जल्दी आप यहाँ पे डिपॉजिट करोगे ना आपके लिए बेनिफिट रहेगा, क्योंकि मैं यहीं खेलूंगा और यहीं की विनिंग आपको दिखाऊंगा। तो ज्यादा से ज्यादा क्वांटिटी में डिपॉजिट करें और Vision11 को अपना सपनों का 11 मान ले। इसके अलावा यहाँ पे आप एंट्री फीस का कंपैरिजन देख सकते हैं गाइस, आपके सामने Vision11 क्या चार्ज करता है और अदर एप्लीकेशन क्या चार्ज कर रही है और उसके पास आपको क्या सेविंग हो रही है। तो सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है जल्दी से Vision11 पे साइन अप कर ले, डाउनलोड कर ले और यहाँ पे खेले, डाउनलोड ही ना करें, यहीं खेले। और यहाँ पर एक फ्री गिव अवे और है आज के मैच में, मतलब आपके लिए दो गिव अवे है, एक तो ये हो गया और एक क्वेश्चन आंसर वाला भी आने वाला है, वो मैं आगे बताऊंगा, इसलिए पूरा वीडियो देखिएगा, एक एक पॉइंट समझ में आ जाएगा, ठीक है ना गाइज। आपसे रिक्वेस्ट है। अब गाइज अपन प्लेइंग 11 डिस्कस करते हैं, मेन पॉइंट पे आते हैं। हर प्लेयर के बारे में अपन बारीकी से देखेंगे कि टोटल मैं आपको भी 22 प्लेयर दिखाऊंगा, इसमें से बेस्ट 11 किसको पिक करेंगे, कौन सा बॉलर है जो आज के मैच में कितने ओवर्स कराएगा, पावर प्ले में कौन कराएगा, डेथ ओवर्स में कौन कराएगा, कप्तान और वाइस कप्तान के लिए कौन बेस्ट रहेगा, फाइनल टीम स्मॉल लीग की क्या है, ग्रैंड लीग की क्या है, सब चीजें देखेंगे। बट अगर आपने अभी तक तीन काम नहीं किए तो वीडियो पे लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब और टेलीग्राम Sure Expert Support पे तो जरूर आ जाना, मैं फिर से कह रहा हूं जरूर आ जाना। सबसे पहले गुजरात जायंट्स की गई जो मुझे लग रहा है एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 जो रह सकती है वो बताता हूं। देखिए बैथ मुनी के साथ डी डॉटिन, ये मुझे लग रहा है ओपनिंग पे आ सकती है, बट चांस बन रहे हैं कि इस वाले मैच में आपको एस मेघना भी ओपनिंग पे आती हुई दिख सकती है। या तो एस मेघना या बैथ मुनी आएगी या फिर बैथ मुनी या डी डॉटिन आएगी। अब जो भी आएगी वो अपन देख लेंगे जब टॉस होगा, बट मुझे लग रहा है मेघना या डॉटिन में से कोई एक आएगा ओपनिंग पे बैथ मुनी के साथ। इसके बाद सोफी डंकली, ए गार्डनर, हरलीन देओल। अब इस वाले मैच में हो सकता है सुषमा वर्मा खेले या फिर एस शकील खेले, इन दोनों में से कोई एक खेलने वाला है, वो टीम डिसाइड करेगी किसको खिलाती है। इसके बाद स्नेह राणा, मानसी जोशी, जॉर्जिया वरहम, मोनिका पटेल, ये गुजरात जायंट्स की मुझे लग रहा है एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 है। इसमें कुछ भी बदलाव होता है वो सब आपको टेलीग्राम पे अपडेट मिल जाएगा। मुंबई इंडियंस वुमेन की आप देखोगे तो यस्तिका भाटिया और हाइले मैथ्यूज, ये हाई चांस है ओपनिंग पे आएगी। इसके बाद नतालिया स्काइवर, हरमनप्रीत कौर, एमिला केर, फिर अमनजोत कौर, सी ट्रॉयन, पूजा वास्तेकर। इसके अलावा गाइस इस वाले मैच में हो सकता है सोनम खेले या ईसी वोंग खेले। ईसी वोंग और सोनम में से कोई भी खेल सकता है। अब आप टेंशन मत लीजिए, मैं आपको दोनों का रिकॉर्ड बता दूंगा, जो भी खेलेगा जो बेस्ट होगा वही अपन पिक करेंगे। इसके बाद हैथर ग्राहम और साइका इशाक, तो ये देखिए बहुत सारे ऐसे प्लेयर है जो शायद आपको नहीं पता उनका रिकॉर्ड कैसा है, बट वो बहुत इस वाले मैच में आपको कह सकते हैं अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला है। तो अभी सब मैं बता दूंगा आपको, इसलिए कह रहा हूं पूरा वीडियो देखिएगा, आपको एक एक पॉइंट समझ में आएगा।
अब सबसे पहले चलते गए विकेट कीपर सेक्शन में। विकेट कीपर सेक्शन में गुजरात जायंट्स की तरफ से दिखेगी बैथ मूनी। अभी रिसेंटली ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड कप जीता है टी ट्वेंटी का और वहां पे बैथ मूनी ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। ओपनिंग की गाइस आप कह सकते हैं सबसे बेस्ट बैट्समैन है। ओपनिंग पे आएगी और आप देखिए टी ट्वेंटी में एवरेज लगभग 48 का है वुमेन्स के मैचेस में, और इसी वेन्यू पर जहां पे ये मैच है दो मैच इस प्लेयर ने खेले, 171 रन बनाए। और अभी आप रिसेंटली देखिए लास्ट चार मैचों में तीन हाफ सेंचुरी है, छप्पन, चौहत्तर, चौवन। मेरे हिसाब से तो बैथ मुनी डबल टिक वाली प्लेयर है जिसको आपको स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में रखना है। सुषमा वर्मा की बात करूं, कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है गाइस, 19 मैचों में केवल इकतीस रन बनाए। मेरे हिसाब से तो अगर ये खेलते भी है तो भी मैं मुश्किलें रखूंगा। यास्तिका भाटिया ओपनिंग पे आने वाली है, टी ट्वेंटी में एवरेज लगभग 15 का है। अभी रिसेंटली टी ट्वेंटी फॉर्म उतनी अच्छी नहीं है, बट एक चीज आपको ध्यान में रखना, आप डोमेस्टिक मैचेस होगा एक तरीके से, क्योंकि India में ही मैच हो रहे हैं, होम ग्राउंड पे हो रहे हैं, तो ये प्लेयर भी चलने वाले हैं। तो यस्तिका भाटिया भी मेरे हिसाब से आप रख सकते हो, एक बढ़िया पिक वाली है, क्योंकि ये थोड़ा सा अटैकिंग खेलती है, हो सकता है 25 से 30 रन फास्टली बना दे। तो बैथ मुनी को तो रखना ही रखना है, यस्तिका को भी आप रख सकते हो। अब मैंने किसको रखा है अपनी टीम में वो मैं भी आगे बता दूंगा। तो गुजरात जायंट्स वुमेन बैट्समैन की बात करें तो यहां पे सबसे पहला नाम आता है सोफी डंकले का। नंबर तीन पोजीशन पे आएगी गाइस, इंग्लैंड की प्लेयर है, बहुत ही दमदार प्लेयर है और बहुत अटैकिंग खेलती है। टी ट्वेंटी में एवरेज इसका 36 का है। रिसेंटली फॉर्म उतनी अच्छी नहीं थी अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, वहां पे 28, 2, 10, 4 करे, बट आज के मैच के लिए तो मैं आपको डेफिनेटली बोलूंगा सोफी डंकले को रख लेना, क्योंकि ये प्लेयर ऐसी है जो डंक मारने वाली है। एस मेघना की बात करें नंबर पांच या फिर ओपन। अब देखिए गाइस, अगर ये ओपनिंग पे आएगी ना तब तो मैं इसको रख लूंगा, अगर ये मिडिल ऑर्डर में आती है तो शायद मैं ना भी रखूं, क्योंकि वुमेन्स के मैचेस में ऑलराउंडर्स को ज्यादा से ज्यादा रखना चाहिए। आपको पता है वो वन साइडेड मैच जिताता है। और रिसेंटली फॉर्म आप देखिए, दो बड़ी इनिंग है 26 और 20 की, और एवरेज भी मेरे हिसाब से ठीक ठाक है 18 का। और हरलीन देओल की बात करूं टी ट्वेंटी में 17 का एवरेज है, लास्ट दो मैचों में 46 और 13। तो यहां से गाइस मैं आज के मैच के लिए दो प्लेयर पिक करूंगा, आपको बता दूं। अगर आज के मैच में मेघना ओपनिंग पे आती है जब तो मैं सोफी डकली और मेघना के साथ जाऊंगा। अगर ये मिडिल ऑर्डर में खेलती है तो फिर मैं हरलीन देओल और डंकले के साथ जाऊंगा, बट हरलीन देओल आपकी ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से पंट प्लेयर बन सकती है। तो मैंने आपको आज के मैच के लिए तीन पंट प्लेयर बताए थे, उसमें से पहली पंट प्लेयर है हरलीन देओल, जिसपे आप भरोसा कर सकते हैं, विश्वास कर सकते हैं, एक अच्छी प्लेयर है, अच्छी बैटिंग कर सकती है, तो जरूर से आप फोकस कर लेना। यहाँ पे बात करें गाइस मुंबई इंडियंस वुमेन के बैट्समैन की, MIW की, इसमें सबसे पहला नाम है हरमनप्रीत कौर। इस प्लेयर को कोई नहीं जानता होगा ऐसा मुझे लगता नहीं है, सभी लोगों को पता है ये India टीम की कप्तान है। नंबर चार पे खेलती है, टी ट्वेंटी में बयालीस का एवरेज है, बट थोड़ा सा क्या है इस वेन्यू पर उतने रन बने नहीं है इसके बल्ले से। आप देखिए दो मैच खेले बयालीस रन ही बनाए, तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं एवरेज लगभग बीस बाईस का ही है। और रिसेंट पे बहुत अच्छी फॉर्म से गुजरी है, बावन तेरह चार तैंतीस।
सी ट्रायन की बात करूँ गाइस, इस प्लेयर को मैं आपको इसलिए बोलूंगा रखने के लिए क्योंकि ये बॉलिंग का भी ऑप्शन है। अब आज के मैच में कितने ओवर्स कराएगी वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा कि कौन सा बॉलर कितने ओवर्स कराने वाला है। बाकी सी ट्रायन मेरे हिसाब से बैटिंग बॉलिंग दोनों का ऑप्शन है और टी ट्वेंटी में अठारह का एवरेज है, साथ में नौ विकेट भी है, तो बेसिकली आप फोकस कर सकते हैं। अमनजोत कौर मुझे उतनी ज्यादा स्पेशलिस्ट लगी नहीं, ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसको रख सकते हो। बाकी स्मॉल लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे थोड़ी सी ये आ, कम अच्छी लग रही है, आप रखना चाहो तो रख सकते हो, वो आपका डिसीजन है। ऑलराउंडर सेक्शन में गाइस सारे प्लेयर बहुत धमाकेदार हैं, मतलब आप खुद कंफ्यूज हो जाओगे। बट ये है कि आपके पास एक फीचर है आजकल कि आप ज्यादा प्लेयर्स भी पिक कर सकते हो, बट मैं वहां खेलना कम पसंद करता हूँ क्योंकि उसमें कंपटीशन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। इसलिए मैं Vision11 पे खेलना पसंद करता हूँ जहां पे अपन लिमिटेड कंपटीशन में अच्छी विनिंग कर सकते हो। इसलिए कह रहा हूँ Vision11 पे जरूर से डाउनलोड करें आप, बट उस ऐप पे थोड़ा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले, संभल के खेले। गुजरात जायंट्स के ऑलराउंडर में देखिए तीन है, ए गार्डनर, डी डॉटिन और स्नेह राणा। ए गार्डनर तो आप कह सकते हैं वर्ल्ड की सबसे बेस्ट ऑलराउंडर है, पूरा मैच पलट के रख देती है ये बंदी जब खेलने आती है अकेले दम पे, और इतना फास्ट अटैकिंग खेलती है और साथ में बॉलिंग में भी विकेट निकाल के देती है। आप देखिए रिसेंटली फॉर्म उनतीस एक विकेट, इकतीस दो विकेट, अट्ठाईस एक विकेट। अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था वुमेन्स का, ऑस्ट्रेलिया के मैक्सिमम मैचेस में मेरी ये कप्तान थी। क्यों? क्योंकि हर मैच में पॉइंट दिए इसने। और आप देखिए तेईस के एवरेज से रन बनाए, पैंसठ विकेट भी है, इस वेन्यू पर दो मैच खेले, एक विकेट। डी डॉटिन ये गाइज आज के मैच की दूसरी पंट प्लेयर है। अगर आज के मैच में ये खेलती है, ओपनिंग पे आती है, बहुत खतरनाक प्लेयर है गाइज ये वेस्ट इंडीज की। और रिसेंटली फॉर्म आप देख लीजिए इसकी, बावन रन दो विकेट, उनतालीस रन दो विकेट, तेईस रन दो विकेट और यहाँ पे बीस रन एक विकेट। तो ए गार्डनर और डी डॉटिन को गाइज आप डेफिनेटली पिक कर लेना गाइज, बहुत अच्छे प्लेयर है, बहुत ही अच्छे प्लेयर है। आप कप्तान वाइस कप्तान भी ट्राई कर सकते हो, बाद में सभी लोग ले लेंगे भाई। अभी भाई का वीडियो देख के पहले ही विनिंग कर लो, स्टार्टिंग मैचेस में जितना पैसा लेना है ले जाओ भाई। स्नेह राणा अच्छी प्लेयर है, अच्छी फॉर्म में, डेफिनेटली आप ट्राई कर सकते हो। बट देखिए गाइस ऑलराउंडर और भी बहुत सारे अपन नहीं रख पाएंगे। मुंबई इंडियंस वुमेन की यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में तीन ऑलराउंडर है, नतालिया स्काइवर, एमिला कैर और हाइले मैथ्यूज। नतालिया स्काइवर आपको पता ही है बहुत अच्छी ऑलराउंडर है, इंग्लैंड की बैटिंग बॉलिंग दोनों करती है, काफी अटैकिंग प्लेयर है, डेफिनेटली अपन पिक करेंगे। फॉर्म भी आपके सामने है, चालीस इक्यासी पचास। अमीला कैर की बात करूं, इसकी फॉर्म भी देखिए बहुत ही अच्छी चल रही है, छियासठ रन दो विकेट, सोलह रन एक विकेट, नंबर पांच पे आएगी। ये भी वर्ल्ड की बहुत अच्छी स्पिनर्स में आती है। और हाइले मैथ्यूज तो शानदार प्लेयर है ही, ओपन पे आएगी, स्पिनर है और फॉर्म आपके सामने बीस रन दो विकेट, छियासठ रन एक विकेट, एक विकेट बयालीस रन। तो मैक्सिमम ऑलराउंडर्स को गाइज आज के मैच में आपको पिक करना पड़ेगा, जितना हो सकता है उतने पिक करो क्योंकि सारे ऑलराउंडर अच्छे हैं, चार पांच जितने ले सकते हो ले लो। पर D Dottin, Hayley Matthews, Natalia Sciver और ये तीन ऑलराउंडर ये जरूर से आपको, और ए गार्डनर, ये चार तो डेफिनेटली पिक करने ही करने हैं।
क्योंकि Vision11 पे कुछ रेस्ट्रिक्शन होते हैं कि वहां पे आप ज्यादा नहीं पिक कर सकते, तो ये चार जरूर रखना। बट मैं आपको फिर से कह लूंगा वहीं खेले क्योंकि वहां पे आपको बेनिफिट ज्यादा है। बॉलिंग सेक्शन में गुजरात जायंट्स के बॉलर्स की बात करें तो देखिए यहाँ पे जॉर्जिया वारम है, आपको बता दूं ऑस्ट्रेलिया की स्पिनर है, बहुत हट्टी कट्टी है, लंबी चौड़ी है और अभी रिसेंटली उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है, बट मुझे लगता है यहाँ पे थोड़ा मुंबई के पिचेस में बैट्समैनों को ज्यादा हेल्प रहेगी, स्पिनर्स को उतनी मदद नहीं मिलेगी, हो सकता है ये एक्सपेंसिव रहे। मानसी जोशी बहुत अच्छी प्लेयर है, बट आप देखिए रिसेंटली फॉर्म लास्ट तीन मैचों में चार विकेट, और मोनिका पटेल को ओडीआई में अभी दो मैच खेलने का मौका मिला था, एक भी विकेट नहीं मिला, तो थोड़ी सी यहाँ बॉलिंग कमजोर है। मुंबई इंडियंस की बॉलिंग सेक्शन में पूजा वास्तेकार है, ये प्लेयर भी अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में उतनी अच्छी नहीं रही, बट मुझे लग रहा है ये डोमेस्टिक मैचेस हो गए एक तरीके से, तो India में खेल दिए तो यहाँ पे इसको एडवांटेज मिलेगा, तो ये पूजा वास्तेकार को आप डेफिनेटली रख लेना, फास्ट बॉलर है। ईसी योंग सत्ताईस मैच सत्रह विकेट, लास्ट दो मैचों में एक एक विकेट। और हैथर ग्राम की बात करूं और, अ, साइका इशाक, अब देखिए गाइस मैं आपको एक प्लेयर से मिलाना जरूर चाहूंगा जिसका नाम है साइका इशाक, टीम की स्पिनर है, बहुत कम लोगों की नजर है, सेलेक्टेड परसेंटेज बहुत कम है, बट आप रिसेंट फॉर्म इसकी देखिए, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, लास्ट चार मैचों में पांच विकेट। इसी का इशाक, साइका इशाक को डेफिनेटली रख लेना और एक हैथर ग्राम को डेफिनेटली रख लेना, क्योंकि इस वेन्यू पर ये एक मैच खेली हुई भी है और इसके नाम तीन विकेट भी है और एक सौ नौ रन एक मैच में बनाकर भी आई है। तो दो प्लेयर है जो काफी सरप्राइज कर सकते हैं आज के मैच में, वो है साइका इशाक और हैथर ग्राम, डेफिनेटली पिक कर लेना। गाइस कहाँ कहाँ से मैंने रिकॉर्ड निकाले, मैं जानता हूँ कि वुमेन्स के मैचेस में रिकॉर्ड निकालना बड़ा डिफिकल्ट है, इसलिए कह रहा हूँ भाई की मेहनत के लिए एक छोटा सा लाइक they दोगे ना, मुझे काफी अच्छा लगेगा। प्लीज आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है भाई, भाई की बात रख लेना। यहाँ पे बात करेंगे आज के मैच में कौन सा बॉलर कितने ओवर्स कराएगा। गुजरात जायंट्स की तरफ से मुझे जो एक्सपेक्टेड लग रहा है, बाकी ये कंफर्मेशन नहीं है क्योंकि अभी पहला मैच है, कंफर्मेशन भी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा अगर आप वहां पे रहोगे तो। यहाँ पे देखिए जॉर्जिया वारम, ए गार्डनर, मुझे लग रहा है पूरे चार चार ओवर कराएंगे, स्नेह राणा भी अपने चार ओवर कंप्लीट करेगी और फिर मानसी जोशी और मोनिका पटेल। तो मुझे लग रहा है जो गुजरात जायंट्स में लगभग सभी को बॉलिंग मिल जाएगी और डेथ ओवर्स में गार्डनर और मानसी जोशी मुझे लग रहा है कराने वाली है, तो कहीं ना कहीं मानसी जोशी भी एक बढ़िया पिक है। मुंबई इंडियंस की तरफ से मुझे लग रहा है नतालिया स्काइवर, एमिला केर, ये दोनों अपने पूरे ओवर करेंगे। पूजा वास्तेकार, हैथर ग्राम भी मुझे लग रहा है पूरे ओवर करेंगे। और यहाँ पे मुझे लग रहा है साइका इशाक और सी ट्रायन और अमीला केर, तो मुझे लग रहा है थोड़ा सा chance है कि सी ट्रायन बॉलिंग ना करे, एज ए बैट्समैन ही आप रखिए। वो साइका इशाक को डिपेंड करता है सिचुएशन के अकॉर्डिंग बॉलिंग मिलती है नहीं मिलती, या हो सकता है ईसी योंग खेले ही नहीं। और डेथ ओवर्स में आएंगे नतालिया स्काइवर और पूजा वास्तेकार, तो थोड़ा इन पे फोकस आपको ज्यादा करना है क्योंकि डेथ में विकेट्स बहुत गिरते हैं, आप लोगों को भी पता है।
जीएल के पंट प्लेयर गाइस अभी देखिए फाइनल टीम आएगी, कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन आएगा, फ्री गिव अवे का क्वेश्चन आएगा। तो जो भाइयों के दिमाग में चल रहा है ना वीडियो स्किप कर दे, मत कर देना, नहीं नुकसान होगा। और अब नेक्स्ट वीडियो से फर्स्ट लाइक फर्स्ट comment पे गिव अवे भी है, तो जरूर से वीडियो आके जल्दी से देख लेना, बेनिफिट होगा। जीएल के पंट प्लेयर है हरमनप्रीत, पूजा वास्तेकार, नतालिया स्काइवर, सी ट्रायन और एस मोहिकना, इन पे आप थोड़ा सा फोकस कर सकते हैं। गुजरात जायंट्स की तरफ से कौन कौन से प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, तो गाइस आपको बता दूं आज के मैच के लिए दो प्लेयर और है जो खेल सकते हैं। एक तो है एनाबल शटरलैंड, ये प्लेयर आज के मैच में खेल सकती है, फोकस कर लेना, बिग बैश में बहुत अच्छा करके आई है गाइस, मुझे chance लग रहा है इसको खिलाया जा सकता है आज के मैच में एन बी शटरलैंड को। बिग बैश में बहुत अच्छी फॉर्म में थी, तो मैं आपको बार बार कह रहा हूं भाई, फिर आप मत बोलना बाद में कि भाई आपने बताया नहीं। अगर ये खेले तो डेफिनेटली रख लेना, बिग बैश में बहुत अच्छा करके आई है ये शटरलैंड। इसके अलावा यहाँ पे मुंबई इंडियंस की तरफ से ये सारे प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, जिसमें से सोनम यादव है और ये सारे रिकॉर्ड है, पर इसमें से नीलम बिष्ट पे मैं आपको फोकस करूंगा। अगर ये team के स्पिनर है, ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से आप रख सकते हो नीलम बिष्ट को। रिसेंट फॉर्म आपके सामने है, दो विकेट, तीन विकेट, चार विकेट, तो कहीं ना कहीं अच्छा कर सकते हैं। तो नीलम बिष्ट एक एज ए ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से बढ़िया प्लेयर है। प्लेयर बैटल देख लेते हैं गाइस, कौन से प्लेयर कौन से बॉलर के अगेंस्ट पे फंसती है। तो बैथ मुनी को अपन जो सोच रहे अच्छा करेगी, तो गाइस आपको बता दूं सामने नतालिया स्काइवर है, उसके अगेंस्ट से फंसती है, तो ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से ड्रॉप कर सकते हो। स्काइवर दो बार आउट कर चुके हैं पच्चीस बॉलों के अंदर, अमीला कैर तेईस बॉलों के अंदर दो बार आउट कर चुके हैं, तो कहीं ना कहीं दो बॉलर है जो बैथ मुनी को परेशान कर सकते हैं। सोफी डंकली को एमिला कैर और मैथ्यूज तीन बार तीन बार आउट कर चुकी है, तो डंकली भी रिस्की चॉइस है। गार्डनर भी आपके सामने देख सकते हैं, बट सबको तो आप ड्रॉप कर नहीं सकते। और डी डॉट इन अपनी ही घर की प्लेयर मैथ्यूज के अगेंस्ट में चार बार फंस गई, क्या हो रहा है भाई। अब गाइस आज के मैच के अपन फाइनल टीम देखेंगे, ग्रैंड लीग की team देखेंगे, स्मॉल लीग की team देखेंगे, फ्री गिव अवे का क्वेश्चन देखेंगे। उससे पहले आज के मैच का फ्री गिव अवे का क्वेश्चन आ गया, ठीक है। तो MIW versus GUJ-W women's premier league WPL 2023 first T twenty match free give away question है कि आज के मैच में कौन सी प्लेयर है जो मैन ऑफ द मैच रहेगी, उस प्लेयर का नाम बताना है जो आज के मैच में मैन ऑफ द मैच रहने वाली है। आंसर आपको comment सेक्शन में जाके देना है और आंसर देते समय तीन चीजों का ध्यान रखना है, वीडियो पे लाइक, चैनल सब्सक्राइब और Telegram sure expert support join, जिसका डिस्क्रिप्शन और comment में पहले नंबर का लिंक है, जरूर से जाके आप ज्वाइन कर लेना। अब गाइस आपको फाइनल टीम दिखा रहा हूं आज के मैच की, और मैंने आपको बताया इस बार का मैं खेलूंगा Vision11 पे, और आपको रीजन बता दिया है क्यों खेलने वाला हूं। एंट्री फीस का कंपैरिजन आपके सामने है कि Vision11 क्या एंट्री फीस चार्ज करता है, अदर एप्लीकेशन क्या चार्ज करती है और उसके बाद क्या सेविंग निकल के आ रही है। तो जरूर से आप भी डिपॉजिट यहीं पर ही खेले और यहीं पर ही खेले, यहीं पर ही खेले, बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है, जरूर से नोटिस करना। अब गाइस आपको मैं यहाँ की team दिखा रहा हूँ, क्या team है।
देखिए बैथ मुनी को मैंने रखा है विकेट कीपर में, बहुत ही बढ़िया पिक है। बैटिंग सेक्शन में हरमनप्रीत कौर, सी ट्रायन और सोफी डंकली, ये तीनों को मैंने रखा है। अगर खेलते हैं तो डेफिनेटली पिक है। ऑलराउंडर में मैं चार ऑलराउंडर रखता हूं, जिसमें है A Gardner, Natalia Sciver, D Dottin और हाइले मैथ्यूज, ठीक है। बट एक चीज बता दूं, अगर आप दूसरे प्लेटफॉर्म पे खेल रहे हो तो वहां पे आप सी ट्रायन की जगह यहाँ पे आप अमीला कैर को भी रख लेना। आप पांच ऑलराउंडर के साथ जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप अमीला कैर को भी पिक कर सकते हो अगर आप दूसरे सेक्शन पे जा रहे हो। बट मैं कह रहा हूँ वहाँ कंपटीशन टफ है, आपको विनिंग करने में मुश्किलात होगी, इसलिए यहीं खेले। बाकी आप पांच ऑलराउंडर ले सकते हो, Gardner, Natalia Sciver, Dottin, Matthews और अमीला कैर, पांचों रख लो। और यहाँ पे हैथर ग्राहम, पूजा वास्तेकार और जॉर्जिया वारम। बाकी आप खुद की team खुद बनाओगे तो आपको खुद पता लग जाएगा कैसे team बनानी है। तो ये मेरी team है, बट इसमें अगर कुछ भी चेंज होता है तो फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम Sure Expert Support पे मिलेगा, जिसका डिस्क्रिप्शन और comment पे पहले नंबर का लिंक है, आप ज्वाइन करके रखना। अब देखिए गाइस, आप ये वाली team भी यूज कर सकते हो आज के मैच के पॉइंट आउट से। अब ये वाली team मैंने क्या बनाई है वो अपन देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने रखा है देखिए यस्तिका भाटिया को विकेट कीपर में, यहाँ पे रखा है हरमनप्रीत कौर, हरलीन देओल और एस मेघना, ये तीनों के साथ मैं यहाँ पे गया हूँ। ये तीनों आप रख सकते हो, जिसमें एस मेघना है, हरलीन देओल है और हरमनप्रीत कौर है। अगर एस मेघना आज के मैच में ओपनिंग में आती है तो बढ़िया चॉइस है। हरलीन देओल ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ से बहुत अच्छी है और यस्तिका भाटिया भी ग्रैंड लीग के। तो कोई भाई डिफरेंशियल करना चाहता है तो वो ये team लगा सकता है। यहाँ पे अमीला कैर है, ए गार्डनर है, नतालिया स्काइवर है और हाइले मैथ्यूज है। अमीला कैर भी गाइस बहुत अच्छी ऑलराउंडर है, आप पांच ऑलराउंडर के साथ भी जा सकते हैं। मानसी जोशी, आई वोंग और एस इशाक, तो ये वाली team भी आप यूटिलाइज कर सकते हैं। अब इसमें कप्तान तो मैंने आपको ये गार्डनर बताया, बट वाइस कप्तान के लिए कौन बेस्ट है उसकी बात करते हैं। बाकी गाइज आप लोगों को बता दूं, Vision11 एप्लीकेशन को अभी तक आप लोगों ने डाउनलोड नहीं किया है तो यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में जाइए, इस ऐप को डाउनलोड करिए, यहाँ पे डिपॉजिट करिए, यहीं पर ही खेलिए। बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है, इतने सारे फीचर है गाइस। अगर आप यहाँ पे खेलोगे, आप यहाँ पे सेकंड इनिंग खेल सकते हो, यहाँ पे इंस्टेंट विड्रॉल आपको मिलेगा, यहाँ पे डेली पचास हजार के गिव अवेज मिलेंगे, पांच सौ रुपए का साइन अप बोनस है अगर आप मेरे लिंक से जाते हो, आपको लोवेस्ट एंट्री फीस मिलेगी। रैंक अगर आपकी क्लेश हो गई, मतलब सामने वाली team की भी सेम team आ गई तो आपका पैसा रिफंड हो जाएगा। मल्टीपल ज्वाइनिंग, एक क्लिक पर 200 contest, reverse fantasy, bowling fantasy, batting fantasy, एक करोड़ का लीडर बोर्ड भी आने वाला है। भाई बस करो भाई, इतने में मैं खुश हूँ और आप भी खुश हो जाओगे। तो जरूर से यहाँ पे डाउनलोड करें और खेले सपनों का Vision11। वाइस कप्तान के लिए देखिए डी डॉटिन या नतालिया स्काइवर या हाइले मैथ्यूज में से ही मैं किसी एक को पिक करूंगा, बट वो मैं टॉस के बाद डिसाइड करूंगा। टेलीग्राम पे आप ज्वाइन करके रखना।
तो MIW versus GUJ-W WPL first T twenty दो हज़ार तेईस मैच डिटेल प्रीव्यू यहीं खत्म होता है। और मैंने आपको देखो गाइस बोला कि इस ऐप पे खेलो, वहां खेलो, देखो खेलना नहीं खेलना वो आपका डिसीजन है, मैं कहीं से भी उस चीज के लिए फोर्स नहीं कर रहा। अगर आपकी इच्छा हो तो खेलो, अदरवाइज मत खेलो। पर जाते जाते वीडियो पे लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना और टेलीग्राम Sure Expert Support जरूर ज्वाइन करना, डिस्क्रिप्शन comment पे लिंक है। मेरा वीडियो गाइस फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पज से था और आपने इस वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते ऐसे ही प्यार लुटाते रहना, ठीक है भाइयों, नमस्कार। और बाकी कुछ भी अपडेट आता है गाइस वो मैं आपको दे दूंगा, आपको मिल जाएगा, ठीक है भाइयों, नमस्कार।